हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं जुगनवी लक्टो टिप्स चैनल स्वागत आपका हमारे चैनल में दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आपका जो बॉडी टेंपरेचर सेंस या बॉडी टेंपरेचर मेजरमेंट करने का थर्मामीटर होता है उसमें आप कैसे बैटरी रिप्लेस करते हैं में बैटरी कैसे इंस्टॉल करते हैं इसमें जब बैटरी वीग होती है तो यह दिक्कत आती है यह इसकी रेडिंग या डिस्प्ले पर आने वाले नंबर गायब होने लगते हैं या जैसे बिलिंक करने लगते हैं आते हैं गायब हो जाते हैं य 15 बैटरी भीख हो चुकी है बैटरी पूरी तरह से डैड हो गई तो उसे बैटरी को रीपलेस करना ज़रूरी होता है नए लोगों को अगसे पता नहीं रहता और जोर से बार बटन दबाते हैं सब्सक्राइब हैं सिर्फ कर सा इस इस का करना है इसका जो राइट साइड बटन की राइट हैंसा कैप देख रहे हैं इस के अब को इस तरह से अधाना यही आप पहले पर आप पैżा साफ लगाएंगा इस तरह से खिच आएगा और इस तरह से इसकी एक डिस्प्ले प्लेट निकलती है इसको बाहर नहीं कीचना है दोस्तों इसको सिर्फ इतना कीचना है कि फिर इसकी यहां से यह स्लाइड होके बार बार आगे पीछे होती है इसमें माइक्रो चिप डिवाइस लगी होती है एक थर्मोस थर्मल सेंसर लगा होता है जो चिप की फॉम में होता है इसको पानी नहीं डालना है दोस्तों इस पर पानी नहीं पढ़ना चाहिए और ज्यादा इमडिटी वाली जगह ज्यादा नमी वाली जगह पर इसको नहीं रखना चाहिए यह इसलिए खराब हो जाता है जहां तक हो हो सकी इसको ड्राई जगह पर रखें तो दोस्तों यहां से आप को क्या करना है यहां क likesđ मैं यह जो दिख रहा है आपको यहां पर इससे बैट्री कि लगती है कि छी तरह से लगती है यह मैं आपको बताता तो यह हम ले लेते हैं एक नई बैटरी नया सेल और इसको इस पर एक पनी फिल्म लगी होती है उसको हमने हटाना होता है उस फिल्म को हटा करके उस फिल्म को हटा करके पूरी तरह से इस पर लगी ना हो थोड़ा सा इसे हम रप कर लेते हैं इस तरह से गिस लेते हैं ताकि कि किसम का मॉफ्स चर्फ इस पर यह किसी तरह की पॉलिस होती है तो वो घट जाएगी तो इस तरह से हमें क्या करना यह जो बिंदू वाली इसमें और इसको धीरे से आईस्टे से बंद कर देंगे यह आपको दिखाने लगा ल ओ और यहां से यह यहां पर दिखा रहा है LO LOW TEMPERACYन, 98.6 deja आप असको चालू करके देखेँंगे आप इसे लगा सकते father कि सी बॉड़ी में या कि सी रूम में या एक दाथ में इसका टमिजर कर सकते इसके द्वारा अुस्का टमिल्यूआजय यह फ़ारें आइट में दिखाता है दोस्ट नभा कि दिखाईंगे अभी